नमस्कार दोस्तों, मैं सरोज पांडे। आज मेरा बेटा का जन्मदिन है, सोहम पांडे। आज वो 19 साल का हो गया है। मेरे तरफ से अपने बेटे को उसके जन्म दिवस पर बहुत सारा आशीर्वाद और हार्दिक शुभकामनाएँ। मेरा बेटा मेरे सुख दुख का साथी रहा है। जब वो सिर्फ दो साल का था तो उसका पेट का बहुत बड़ा हिस्सा जल गया था गर्म पानी से, यानी कि कुछ लापरवाही के कारण मेरे बेटे के बचपन की शुरुआत बहुत संघर्ष के साथ शुरू हो गई। आज वो बेटा मेरा मेरे सुख दुख का साथी है। उस बच्चे के जन्मदिन पर मैं आप सभी को बाप बेटे के इस रिश्ते को लेकर के दो शब्द कहना चाहता हूँ। संघर्ष की शुरुआत तो यही है कि जिस समय मेरे बेटे का जन्म हुआ तब मैं बत्तीस साल का था। थर्टी टू इयर्स के उम्र में मेरे बेटे का जन्म हुआ और आज मैं फिफ्टी वन का हूँ, यानी कि आज मेरा बेटा उन्नीस साल पूरा कर लिया है। एक ऐसा बेटा जो सुबह उठ कर के अपने पिताजी के लिए नाश्ता बनाता है, एक ऐसा बेटा जो दोपहर का भोजन भी तैयार करता है, एक ऐसा बेटा जो रात का भोजन भी तैयार करता है मेरे लिए। इसके अलावा वो मेरे पिताजी के लिए सुबह से लेकर रात तक पिताजी की हर तरह से सेवा करता है, क्योंकि अब मेरे पिताजी अठहत्तर वर्ष के आसपास के हैं, सेवेंटी नाइन यानी कि अस्सी वर्ष के होने वाले हैं। वो सुबह उठ कर के मेरा बेटा मेरे पिताजी को ब्रश करवाता है और सभी तरह से उनकी मदद करते हुए उनको अपने हाथों से भोजन कराता है। और सारा दिन जितनी बार मेरे पिताजी को मेरे बेटे की ज़रूरत होती है और उनकी सेवा के लिए हमेशा मौजूद रहता है। एक ऐसा बेटा जिसे पा कर के मैं तो धन्य हुआ ही, मेरे पिताजी का बुढ़ापा संवर गया है। मुझे लग रहा है कि मेरा बेटा बचपन से ही, शायद 2014 के आसपास से ही मेरे पिताजी की सेवा में लग गया था। यहाँ तक कि एक बड़ा विशेष सेवा मेरा बेटा करता था जो मुझे बहुत आश्चर्य, जब मेरे पिताजी शौचालय जाते थे तो उनके लिए बाल्टी में पानी भर कर ले जाता था। उस समय की बात कर रहा हूँ, 2014 के आसपास की। यानी कि लगता है कि उसका जन्म ही हुआ है मेरे पिताजी की सेवा करने के लिए और मेरी सेवा करने के लिए, क्योंकि दुर्भाग्यवश जब वो 12 वर्ष का था तो उसकी माँ का देहांत हो गया, यानी कि मेरी धर्म पत्नी का देहांत हो गया। 12 वर्ष की उम्र से वो लड़का अकेला हो गया और 16 वर्ष का होते होते उसने मेरे लिए तीनों समय का भोजन बनाना तैयार करना सीख सीख गया। 2020 से मेरा बेटा मेरे लिए भोजन बना रहा है। एक ऐसा लड़का जिसको इस उम्र में पढ़ना लिखना, खेलना कूदना और अपनी उम्र के बच्चों के साथ लाइफ का एंजॉय करना चाहिए था, वो बच्चा मेरे और मेरे पिताजी की सेवा में लग गया है। उसके बावजूद उसकी पढ़ाई अभी चल रही है, वो इंटरमीडिएट आर्ट्स से कर रहा है, यानी जिसको आजकल के बच्चे ट्वेल्थ कहते हैं, बारहवीं कहते हैं। हमारे ज़माने की भाषा है आईए, इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स। मेरा बेटा पढ़ाई भी कर रहा है। एक बेटे का जीवन में क्या क्या योगदान है वो मुझे अभी समझ में आ रहा। जीवन में चाहे सुख मिला या दुख मिला, मेरा बेटा हमेशा मेरे साथ खड़ा रहा है। उस बच्चे की आज जब कभी मैं उसकी तरफ देखता हूँ तो मुझे लगता है कि वो अपनी माँ की कमी को ज़रूर महसूस करता होगा। वो बोलता नहीं है, लेकिन भीतर ही भीतर कहीं ना कहीं वो अपनी माँ की कमी को जी रहा होता है। क्योंकि उसकी माँ, जब उसकी माँ का देहांत हुआ था, उसने अपनी माँ के मृत शरीर में मुँह मुँह में जब गंगाजल डाला था, उसने अपने माँ के शव यात्रा में माँ के कंधे दिए थे। उसके बाद से वो कुछ बोलता नहीं था, रोता नहीं था। एक मैच्योर आदमी की तरह मैंने देखा कि जब मेरी धर्मपत्नी का देहांत हुआ था तो मेरा बेटा रो नहीं रहा था। एक बारह साल का बच्चा रो नहीं रहा है, इसका मतलब ये कि वो एक काफ़ी गहरे विचार और फिलोसोफर टाइप का वो लड़का है। वो इतने बड़े सदमा को वो लड़का सह रहा है, अपनी माँ के मुँह में गंगाजल डाल रहा, कंधा दे रहा है, मगर रो कहीं नहीं रहा है। इसका मतलब कि वो भीतर भीतर रो रहा है। खैर, जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया, वो मेरा इंचार्ज होते चला गया। शुरुआत तो मैं यही ये भी कहूँगा कि इस लड़का में, और मैंने, मैं खुद एक बेटा हूँ, लेकिन मैंने अपने पिताजी के लिए अभी तक कुछ नहीं किया। लेकिन मेरे बेटा ने मेरे पिताजी के लिए बहुत कुछ किया है और जब तक मेरे पिताजी हैं बहुत कुछ करता रहेगा। कोई भी काम वो करने को हमेशा तैयार रहता है। जब वो सिर्फ पंद्रह साल का था मेरा बेटा, तब मैंने उससे बुलेट जैसे गाड़ी चलवाई थी पंद्रह साल की उम्र में। जब मेरा छोटा भाई को पता चला कि इतनी भारी भरकम 200 किलो का गाड़ी हो, मैंने उसको चलाने के लिए बोल दिया है, और मेरा छोटा भाई तौलिया लपेटे हुए घर से बाहर निकला। ये क्या रिस्क वाली बात है। तब तक मेरा बेटा बुलेट स्टार्ट करके चला चुका था। कुछ दूर तक गया, फिर उसको वहाँ से मोड़ना था। मोड़ते समय इतनी भारी गाड़ी, वो पंद्रह साल का बच्चा, दुबला पतला बच्चा, नहीं संभाल पाया और बुलेट गिरने लगा। तो उसने बुलेट को गिरने दिया। धीरे धीरे करके, चूँकि उसके पैर लंबे हैं, हाथ भी लंबा है, मेरा बेटा का पैर और हाथ काफ़ी लंबा है, और उसने धीरे धीरे बुलेट को गिरने दिया और फिर वहाँ से निकला और दूसरी तरफ जाकर बुलेट को उसने उठाया, फिर वहाँ से चलाया और चलाते हुए मेरे पास पहुँचा। इसी बात को मेरे भाई ने भी देखा, मैंने भी देखा। यानी कि कोई भी काम करने में वो बहुत ही तेज़ है।
हर तरह का ड्राइविंग। अभी पिछले सप्ताह मैंने एक वीडियो डाला था, सोहम is learning driving. मेरा बेटा आज लगभग एक साल दो साल से कार की ड्राइविंग भी सीख रहा है, दो ही बार सिर्फ सीखा है। यानी वैसा लड़का जो पंद्रह साल की उम्र से बुलेट और बाइक चला रहा है, वो कार भी सीख रहा, कोई बड़ी बात नहीं उसके लिए। वो एक दो बार चलाएगा उसके लिए काम हो जाएगा। पढ़ाई भी ठीक है उसकी, हर तरह के काम। उसको अगर पेड़ पर चढ़ना हो तो वो सोचता कि मैं पहले पहुंच जाएगा। मेरे घर का कोई भी कठिन से कठिन काम हो, मेरे छोटे भाई के बाद मेरा बेटा कोई भी काम को सॉल्व कर देगा। इसलिए जब कभी भी मेरा छोटा भाई कहीं भी जाता है, बड़ा निश्चिंत होकर जाता है कि सोहम घर पर है ना, वो कुछ भी संभाल लेगा। इस घर में कोई भी ऐसा काम नहीं हो सकता है, बाज़ार जाना हो या कोई बात की डील करनी हो, कोई भी घर का काम हो या बाहर का काम हो, मेरे बेटे को आप बोलिए और काम हो जाएगा। उस बेटे का आज उन्नीसवां जन्मदिन है। मैं उसके माध्यम से सभी बेटों से कहना चाहता हूँ कि मैंने अपने बेटे से कोई आशा तो नहीं की है, लेकिन हमेशा मेरे सुख दुख में वो मेरे साथ खड़ा रहा है। और यही बेटा होने का सबसे बड़ा कर्तव्य है कि अपने पिता के, माता पिता के सुख दुख में हमेशा साथ खड़ा रहे। मेरी शादी हुई थी जब मैं थर्टी वन का एज का था और थर्टी टू के उम्र में, बत्तीस साल की उम्र में मेरा बेटा भगवान ने मुझे दिया। यही अट्ठाईस अक्टूबर 2004 को मेरा बेटा का जन्मदिन है और उसी दिन सेम डे 28 अक्टूबर 2004 को मेरे पिताजी नौकरी से रिटायर हुए थे। यानी कि मेरे पिताजी का नौकरी से रिटायर होना और मेरे बेटे का जन्मदिन दोनों एक ही है, 28 अक्टूबर 2004। हर बच्चे की तरह वो भी बचपन से ही सभी बच्चे स्कूल जाते हैं। मुझे याद है पहला दिन वो स्कूल नहीं जाना चाहता था। मैं उसे घसीटते हुए और शायद मारते पीटते हुए स्कूल ले गया था। जब वो पाँच साल का हो गया था तब मैं उसे स्कूल ले गया कि चलो जब तक बचपन है, क्या तीन साल के बच्चे को नर्सरी में डाल देना, या चार साल का बच्चा एल के जी पढ़ेगा, पाँच साल का बच्चा यू के जी पढ़ेगा, छः साल का बच्चा वन में जाएगा। मैंने उसको सीधे वन में डाला। यानी कि जब मेरा बेटा पाँच साल का हुआ तब मैंने उसको स्कूल में एडमिशन कराया। वो भी घसीटते हुए मारते पीटते ले जा करके मैं उसको स्कूल में डाला। करना ही पड़ता है, बच्चा पढ़े, वहाँ से उसकी पढ़ाई लिखाई शुरू हुई। और मेरे हिसाब से वो सिर्फ एवरेज बच्चा नहीं है, he is one of the intelligent boy. पढ़ाई लिखाई में वो एवरेज से ही बेटर रहा है, अच्छा रहा है। इसके अलावा उसके जो भी एक्टिविटी आप जानते हैं, स्कूल में खेलना कूदना, घर में, मैंने उसे व्यायाम बहुत करवाया है। क्योंकि मैं खुद पाँच फुट चार इंच वाला, मेरी वाइफ चार फुट दस इंच की, तो मुझे लगा कि हम भी पाँच फुट चार इंच वाले हैं, मेरी वाइफ चार फुट दस इंच वाली है, तो ये बेटा कैसा होगा। इसलिए जैसे ही मैंने नया घर बनाया, इस घर को आप देख रहे हैं, जैसे ही ये घर 2020 में बन रहा था, इसका दीवार जब आठ फीट के आसपास पहुंचा होगा तो मैंने लोहे का पाइप एक कॉर्नर में लगवाया और अपना बेटा से व्यायाम करवाना शुरू कर दिया।
और शायद मुझे लगता है 2020 में ही या 2021 में ही मेरा बेटा मुझे पार कर गया हाइट के हिसाब से। व्यायाम मैं उसे आज भी करवाता हूँ। मैं एक ऐसा बाप हूँ जो सिर्फ बोलता नहीं हूँ, व्यायाम करवाता हूँ। लगभग हर तरह का एक्सरसाइज मैं अपने बेटे से खुद करवाता हूँ। घर का हो, चाहे पाइप का हो या उठक बैठक हो या जिम का। मेरे घर में पूरा का पूरा जिम है। जितना इक्विपमेंट जिम में होना चाहिए उतना ना सही, लेकिन बहुत सारे लोहे के औजार हैं जहाँ मेरा बेटा जिम भी करता है। और भी उसके विषय में मैं यही कहना चाहता हूँ कि सिर्फ अपने बेटे के माध्यम से सभी बेटों से कहना चाहता हूँ, जीवन में क्या करोगे क्या बनोगे उतनी दूर की मैं आशा नहीं करता हूँ, लेकिन मेरे बेटे ने जन्म लेकर के पितृ ऋण को चुका दिया है। बहुत मुश्किल होता है पितृ ऋण को चुकाना। कहते हैं ना, तीन ऋण चुकाए नहीं जा सकते, मातृ ऋण, पितृ ऋण और गुरु ऋण। मेरे बेटे ने तीनों ऋण को चुका दिया है। जब उसकी माँ का देहांत हुआ तो उसने जो माँ को गंगाजल दिए, शव यात्रा को कंधा दिया, तभी उसने अपने मातृ ऋण को चुका लिया। जब उसने मेरे बदले मेरे पिताजी को सुबह से रात तक उनके हर तरह का सेवा, आप जानते हैं अस्सी वर्ष के आदमी को कैसे कैसे सेवा की ज़रूरत होती है, यानी कि शौच कराने से लेकर के और भी तरह का जितनी भी सेवा है मेरे पिताजी के लिए, वो मेरा बेटा चौबीस घंटा करते रहता है। और इस तरह से वो पितृ ऋण से मुक्त हो गया है। पिता का कोई ऋण उस पर नहीं है। और एक विशेष बात ये तो है कि शायद 2018 से लेकर के आज तक मेरा बेटा कहीं घूमने नहीं जा सकता है, क्योंकि वो 24 घंटा मेरे पिताजी के आसपास ही रहता है, ताकि पिताजी अचानक अगर आवाज़ दें तो सोहम ही कहेंगे, मेरा नाम नहीं लेते हैं वो, और मेरे छोटे भाई का नाम लेते हैं, क्योंकि मेरे पिताजी के दो ही भक्त सेवक हैं, भक्त हैं, मेरा छोटा भाई और मेरा बेटा। छोटा भाई कुछ काम में लगा रहता है, लेकिन मेरा बेटा न कहीं दूर घूमने जाता है, न अपने एरिया से बाहर निकलता है, न मोहल्ला से दूर जा सकता है, क्योंकि हर दस पंद्रह मिनट में पिताजी को कुछ काल्पनिक सा आभास होता है तो भी आवाज़ देंगे, सोहम, वैसे ही। और मेरा बेटा वहाँ जाएगा, हाँ क्या है, बोलेंगे कुछ नहीं, क्योंकि अस्सी साल का आदमी का थोड़ा सा व्यवहार अटपटा भी हो जाता है, बच्चे ऐसा हो जाते हैं। और मेरा बेटा सौ दो सौ मीटर के आसपास ही रहता है पिछले चार सालों से, यानी कि हम एक घुमक्कड़ आवारा कहीं भी घूमते रहते हैं सुबह से रात दस बजे तक। मैं स्कूल जाता हूँ तो या कहीं दोस्त के पास गया तो मैं कहीं भी निश्चिंत होकर जाता हूँ, क्योंकि मेरे ऊपर कोई जिम्मेवारी तो है नहीं, यानी मैंने कोई जिम्मेवारी तो लिया ही नहीं है। मेरे घर चलाने का या पूरे घर को देखने का काम का जिम्मा मेरे छोटे भाई का है और मेरे बेटे का है। मैं एक घुमक्कड़ साधु की तरह घूमता ही रहता हूँ, लेकिन मेरा बेटा कहीं नहीं जाता है, क्योंकि हर पंद्रह मिनट पर उसको फ़ोन किया जाएगा, सोहम कहाँ है तुम, हाँ आ जाओ बाबा जी को देख लो थोड़ा।
ये है मेरे बेटे का एक रूटीन। मैं जब भी देखता हूँ वो पिताजी का, खास करके एक विशेष बात मैं कहना चाहूँगा कि मुझसे शौच साफ करने वाला सेवा नहीं हो सकता। अगर पिताजी चूँकि अब अस्सी साल के आदमी हैं, भारी भरकम शरीर है, अगर उन्हें शौच के वक्त सहायता चाहिए तो आई कांट do, मैं नहीं कर सकता हूँ, मुझसे नहीं होता है। इसके लिए कितने लोग मुझसे कहते हैं कि तुम क्या खाक बेटा, बेटा तो सोहम है। लेकिन सोहम को मैं देखता हूँ जिस तरह से वो सेवा करता है पिताजी का, मैं दंग रहता हूँ। भगवान ने मुझे ये बेटा दे करके मुझ पर और मेरे पिताजी पर और मेरे भाई पर भी बहुत बड़ा उपकार किया है। ये सभी की सेवा उतना ही मन से करते रहता है, पिताजी की भी करता है। मुझे तो सौभाग्य से अब तक सेवा की जरूरत नहीं है, लेकिन मेरे तीन बार जो भोजन की बात है वो मेरे भोजन का इंतजाम मेरा बेटा ही करता है, मेरी बेटी भी करती है, पर दोनों का काम बटा हुआ है। इसके अलावा जो एक बेटे का जो उस उम्र का जो मज़ा है वो मेरा बेटा नहीं ले पा रहा है। इस उम्र में लोग घूमते हैं, यहाँ तक कि दुर्गा पूजा घूमना हो, बहुत दूर नहीं जाता है वो, बहुत आसपास ही कहीं रहता है। एक फ़ोन आएगा, हाँ आ रहे हैं, और he will come back to home, वो वापस घर आ जाता है। क्योंकि आज मेरे बेटे का जन्मदिन है और उसके इस जन्मदिन के अवसर पर मैं सभी बेटों को, अपने बेटे के माध्यम से मैं सभी बेटों को ये तो नहीं कह सकता कि तुम भी अपने माता पिता की सेवा करना, अपने दादा दादी का सेवा करना, लेकिन इतना मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, इस बच्चे का, सोहम पांडे का ये स्वभाव है कि इसने जन्म लेकर के हम सब पर बहुत उपकार किया है। बत्तीस वर्ष की उम्र में जब मुझे मेरा बेटा मिला, उस समय से लेकर के अभी तक मेरे जीवन में मैंने बहुत संघर्ष किया है। सब लोग कहते हैं, सभी कहते हैं मैंने बहुत संघर्ष किया, लेकिन मैं भी कहता हूँ कि मैंने बहुत संघर्ष किया, मैंने बहुत गरीबी देखी है और उन गरीबी के दिनों में मैं अपना बेटा बेटी को बहुत कठिनाई से पालता पोसता था। ये मेरे पिताजी है, मेरा भाई है, पूरा ख़ानदान है, लेकिन एक उम्र आता है जहाँ आदमी को अपना खर्च खुद उठाना पड़ता है। तो मैंने अपने घर को, अपने परिवार को, अपने बच्चों को बहुत ही कठिनाई से पाला है और उन कठिनाई और गरीबी के दिनों में मेरा बेटा मेरे साथ रहा है। जैसे मैंने शुरू में बताया कि उसका पेट का हिस्सा जल गया था, जब वो लड़का शायद पाँच साल से भी कम था, उसका कॉलर बोन टूट गया था। खेलते समय वो गिर गया था किसी लोहा के से, उसको लग गया, उसका कॉलर बोन टूट गया था। उसका वो प्लास्टर बंधा हुआ दिन शायद एक या दो महीने लगे थे बच्चे को। दो बड़े एक्सीडेंट उसने देखे हैं, एक उसका पेट का जल जाना, पेट ही नहीं, वो पेट से लेकर थाई तक पूरा एक लेयर ही चमड़ा का, स्किन का उतर गया। जब कमीज उतारा गया तो उसका कमीज के साथ साथ उसका चमड़ा भी उतर गया था। और जब वो पाँच साल का हुआ उसका कॉलर बोन टूट गया, इसके लिए पूरा प्लास्टर बांधा हुआ था।
ये दो बड़े दुर्घटनाएँ उसने देखी है, लेकिन गजब का हिम्मत है, गजब का साहस है। वो डरपोक नहीं है, वो ड्राइविंग करता है, वो झगड़े एक काम मैं अब नहीं करता हूँ, बिल्कुल नहीं करता हूँ। बारह साल की उम्र के बाद मेरा बेटा कई बार मारपीट करके आता है, झगड़े करके आता है, स्कूल में कंप्लेन आता है, सो हमने मारपीट किया। मुझे भीतर से बहुत खुशी होती है कि मेरा बेटा मेरे ऐसा नहीं है। वो दो चार बार मारपीट कर चुका है और सफलतापूर्वक यानी कि जीत कर वापस आया है। खैर, हिंसा अच्छी बात नहीं है, लेकिन मेरे बेटे में एक बात है, वो मारपीट भी कर लेता है, वो मैं नहीं कर पाता हूँ। खैर, उसकी प्रशंसा में और क्या कहना है, आज मेरे बेटे का जन्मदिन है। आप सभी दर्शकों से मेरा अनुरोध है, कृपया आप लोग मेरे बेटे को अपना आशीर्वाद दें ताकि उसका जीवन सफल हो, सुंदर हो और उसका जीवन सिर्फ बाप और दादा के नहीं बल्कि पूरे देश के काम आए, पूरी दुनिया के काम आए। मेरी तरफ से एक बार फिर और आप सभी की तरफ से मेरे बेटे को जन्मदिन का आशीर्वाद मिले और मेरी तरफ से एक बार फिर मेरे बेटे को उसके जन्मदिन पर बहुत सारा आशीर्वाद। धन्यवाद सर।